नमस्कार, स्वागत है आपका Asia News India में। मैं हूँ कीर्ति सिंह। राज्य में जिस तरह से कोरोना संक्रमण जितनी तेजी से फैल रहा था, अब उतनी तेजी से ही इसमें गिरावट देखी जा रही है। दरअसल शुक्रवार को एक कोरोना की जांच हुई झारखंड के सभी जिलों में, जिसमें यह दर पाया गया कि यह एक दशमलव दो प्रतिशत रहा, जो कि अब पूरे देश में उत्तराखंड के बाद दूसरे नंबर पर है। जिस तरह से ये संक्रमण बढ़ रहा था उसमें काबू पाना बहुत मुश्किल लग रहा था, लेकिन अब पहली बार दो दशमलव से झारखंड का जो प्रतिशत है वो कम रहा। वहीं शुक्रवार को बाकी राज्यों की भी जांच हुई, जिसमें केवल चार राज्य ही ऐसे हैं जिसकी दो दशमलव से कम जो दर है, जो प्रतिशत है वो रही। इसमें उत्तराखंड, दिल्ली, बिहार और झारखंड शामिल है। उत्तराखंड के बाद दूसरे नंबर पर झारखंड आ चुका है, जिसकी दो दशमलव से कम दर रही। और अगर आगे की बात करें मृत्यु दर की, तो मृत्यु दर में भी झारखंड में बहुत तेज़ी से गिरावट देखा जा रहा है। हालांकि इसी दिन अगर आप देखें तो बाकी के जो राज्य है वहां पर भी कम से कम दो दर्जन से अधिक राज्यों की कोरोना दर की जांच की गई, जिसमें 11 प्रतिशत से अधिक दर वाले अभी भी कई राज्य ऐसे हैं जहां पर कोरोना संक्रमण का दर 11 प्रतिशत है। ऐसे में झारखंड सरकार यह अनुमान जता रही है कि जून जुलाई तक जो ये कोरोना का दूसरा लहर का जो पीक है वो बिल्कुल कम हो जाएगा और इस पर काबू पा लिया जाएगा। हालांकि इस वक्त जैसे राज्य में स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह चल रहा है, अगर इसी तरह ये चलता रहा तो और भी आसानी से लोग जल्द से जल्द कोरोना संक्रमण से मुक्त हो जाएंगे और हमारा राज्य भी बहुत जल्द मुक्त होगा। क्योंकि जिस तरह से ये दर, ये रेट सामने आ रही है, कोरोना ग्राफ अगर आप देखें, कोरोना ग्राफ की बात करें तो पहले सप्ताह जो स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह का पहला सप्ताह था उसमें भी ज़्यादा तेज़ी से संक्रमित मिल रहे थे, लेकिन दूसरे सप्ताह से अगर बात करें तो दूसरे सप्ताह में काफ़ी गिरावट आ गई थी और अभी ये तीसरा सप्ताह चल रहा है स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह, तो इसमें देखा जा रहा है कि इस दर में काफ़ी गिरावट आई है। वहीं मृतकों की संख्या में भी आ, कमी देखी जा रही है। ऐसे में जो सरकार अनुमान लगा रही है, अगर ये सही हुआ तो बाकी के जितने झारखंड वासी हैं उन्हें काफ़ी राहत पहुंचेगी। बाकी की तमाम जानकारियों के लिए जुड़े रहे Asia News India के साथ। रांची।